कैसे हैं आप सब लोग? बढ़िया। सिविल सेवा के इस प्रतियोगिता के इस महारण में और स्प्रिंगबोर्ड एकेडमी के माँ भारती के प्रांगण में आप सभी का स्वागत है। तो कहते हैं कि सफर में धूप तो होगी जो तुम चल सको तो चलो, सफर में धूप तो होगी जो तुम चल सको तो चलो, सभी है भीड़ में अगर तुम निकल सको तो चलो, सभी है भीड़ में अगर तुम निकल सको तो चलो, किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती है, किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती है, अगर तुम खुद को बदल सको तो चलो, अगर तुम खुद को बदल सको तो चलो। और मेरा ये मानना है कि आप सब खुद को बदलने के लिए ही यहाँ पर आए हैं, खुद को बदल के प्रतियोगिता के इस परिवेश में अपने आप को ढालने के लिए और सफल होने के लिए, अपनी मंजिल पाने के लिए यहाँ पर आए हैं। इस सभी के लिए आपको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपके उज्जवल भविष्य की मैं कामना करती हूँ कि आपने अपनी जो मंजिल तय की है वो आपको शीघ्र ही मिले। आप अपनी मेहनत के बलबूते पर अपनी सफलता के परचम लहराएं और जहाँ पर भी आप जाएं, समाज में, घर, परिवार, कोचिंग संस्थान, जहाँ भी जाए आपको सम्मान, मान सम्मान मिले। इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत करने के लिए आप यहाँ पर आए हैं। तो मेरे हिसाब से आरएस से रिलेटेड काफ़ी कुछ बातें हो गई होगी। प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू जो प्रोसेस है वो आप सभी को बता दी गई होगी। थोड़ा सा संक्षेप में बता देती हूँ मैं एक बार फिर से, वैसे आपको बता दिया होगा फिर भी। आरएस प्रीलिम्स जो होता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, उसमें वो एक स्क्रूटनी एग्जाम होता है कि उसमें आपको क्वालिफाई करना होता है। क्वालिफाई करने के बाद आप मेंस में बैठेंगे। मेंस का जो एग्जाम होता है उसमें चार पेपर होते हैं जनरल सब्जेक्ट्स के, फोर्थ पेपर हिंदी और इंग्लिश का होता है। मेंस के पेपर जो है वो आपकी ओवरऑल मेरिट जो है वो डिसाइड करते हैं। मेंस में आप किस तरह से परफॉर्म करते हैं, आपकी राइटिंग स्किल किस तरह की है, आप किस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, क्योंकि कॉपी चेक करने वाले के पास आपका नाम नहीं होता है या आपकी आपकी शक्ल, आपका चेहरा वहाँ पर नहीं होता है। आपने जो अपने आप को उसमें प्रेजेंट किया है वो वहाँ पर होता है और उसी के उसी के आधार पर आपकी रैंकिंग तय होती है, उसी के आधार पर आपको मार्क्स मिलते हैं। इंटरव्यू जो होता है वो आपके चेहरे को, आपके हाव भाव, आपके व्यक्तित्व के कौशल को देखकर वो डिसाइड करते हैं कि आप जो सिविल सेवा परीक्षा है उसमें किस तरह से परफॉर्म कर पाएंगे, और जो योग्यताएं वो देखते हैं एक सिविल सर्विस सर्वेंट में, वो योग्यताएं अगर आप में होती है तो आप अंततः सफल हो जाते हैं। हाँ, आपके क्वेश्चंस अगर कुछ हो तो वो लें, या पहले से पूछ चुके हैं, क्वेरीज नहीं है ज़्यादा, या पूछना चाहते हैं आप लोग क्वेश्चन? है क्वेश्चन अगर आपके हो तो उस तरह से ले लें, नहीं तो फिर अपन क्वेश्चन नहीं है आप लोगों के क्वेरी।
आपके फोर्थ पेपर में सबसे ज्यादा मार्क्स है तो उसकी प्रिपरेशन कैसे किया आपने?
ठीक है, फोर्थ पेपर की प्रिपरेशन कैसे की? फोर्थ पेपर जो है हिंदी और इंग्लिश का पेपर होता है, हिंदी 120 नंबर की और इंग्लिश जो होता है 80 मार्क्स की होती है, ठीक है। इसमें आ, हिंदी वाला पोर्शन जो है उसमें ग्रामर 50 नंबर की और कंपोजिशन पार्ट जो है 70 मार्क्स का होता है। तो इसमें अपने को ग्रामर और कंपोजिशन पार्ट दोनों पे बराबर ध्यान देना होता है। अपन आ, क्या करते हैं कि ग्रामर वाला जो पोर्शन है वो काफ़ी लंबा पोर्शन है, ग्रामर जो याद करने में काफ़ी मेहनत लगती है और अपने को लगता है ग्रामर अगर अच्छे से याद कर लेंगे तो अपना बेड़ा पार हो जाएगा। ग्रामर तो करनी ही करनी है, कंपोजिशन पार्ट जो अपन नेग्लेक्ट कर देते हैं वो अपने को नहीं करना है। कंपोजिशन वाला पार्ट ग्रामर के बराबर का महत्व रखता है। अगर आप कंपोजिशन पार्ट में 50% मार्क्स 60% मार्क्स ले आते हैं और अगर ग्रामर में जैसे 50 नंबर की ग्रामर है उसमें 40 के अबोव अगर आपके नंबर आ जाते हैं तो आपके फोर्थ पेपर का स्कोर जो है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। तैयारी इसके स्पेसिफिक तो ऐसे कुछ है नहीं, लेकिन वही है कि आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव रणनीति कि भाई हाँ ग्रामर का पोर्शन है उसको अलग से रट के तैयार करना होता है। ग्रामर जो है, ग्रामर तो याद करने की होती है, उसमें संधि के अलावा रूल्स समझने के होते नहीं है, सारी याद करनी। कंपोजिशन वाला पार्ट है जैसे ये निबंध लेखन, पत्र लेखन, प्रारूप लेखन, इनको समझना होता है। इनको लाइक मैथ्स की तरह से है कि भाई इसका ये ड्राफ्ट है, इसमें ये ये चीज़ें लिखनी होती है, वो अगर आप समझ के प्रैक्टिस करते हैं तो आप अच्छे से लिख पाते हैं परीक्षा में और अच्छे नंबर आ जाते हैं। तो कंपोजिशन पार्ट और ग्रामर पार्ट दोनों को बराबर से महत्व देना होता है। तो आप जब अभी तो आरएस की तैयारी शुरू करेंगे, जैसे जैसे महीने, दो महीने, तीन महीने आप पढ़ने लगेंगे, आंसर लिखने लगेंगे और कॉपियां देखेंगे दूसरी, तो उनमें पाएंगे कि किस तरह से लिखा गया है। आप उस उसको बेस बनाकर खुद से लिखेंगे और फिर अपने आप को इवोल्यूशन करेंगे कि इसमें किस टॉपर्स की कॉपी में किस तरह से लिखा हुआ है, आप किस तरह से लिख रहे हैं, आप कौन कौन सी गलतियां कर रहे हैं उसमें, उसको सुधार के आप प्रैक्टिस, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके लेखन की वो करेंगे तो आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। बाकी बुक लिस्ट बता दी होगी आपको, नहीं बताई तो बुक
इंग्लिश हिंदी के लिए बुक लिस्ट क्या आपने फॉलो की थी?
इंग्लिश और हिंदी के लिए इंग्लिश के में बीके रस्तोगी की बुक आती है ग्रामर की, और एक हाई स्कूल ल्यूसेंट करके ग्रामर की बुक आती है, ये दोनों बुक्स मैंने पढ़ी थी। और हिंदी के लिए राघव प्रकाश और मानस पब्लिकेशन की एक बुक आती है, वो पढ़ी थी। हालांकि अब मेरी भी एक बुक आ गई है तो मैं प्रमोशन तो नहीं कर रही हूँ यहाँ पे, पर आप वो भी देख सकते हैं। उसमें कंपोजिशन वाला जो पार्ट है काफ़ी अच्छे से कवर करने की कोशिश की है मैंने, तो आप वो बुक भी देख सकते हैं। और बाकी की बुक्स के लिए जैसे पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत हो गई, आप ले लें एक बार, जो यहाँ पे पढ़ाते हैं आपको नोट्स में जो पढ़ाया जाता है वो सारा आ, सार जो चीज़ें होती है वो नोट्स में इंक्लूड कर ली जाती है। फिर भी एक बेस बुक के तौर पर आप अपने पास में लक्ष्मीकांत खरीद के रख लीजिएगा। हिस्ट्री में है जैसे विपिन चंद्रा, इकोनॉमिक्स में नाथुराम का की बुक्स। बुक्स अगर आप खरीदना चाहें तो, बाकी मेरे हिसाब से पहले आप नोट्स जो यहाँ पे पढ़ाए जाते हैं वो नोट्स पढ़ लें। वो जब आपके नोट्स पूरे हो जाएंगे कि हाँ नोट्स में से कहीं से भी उठा के अगर पूछा जाए तो आप आंसर दे सकते हैं, उसके बाद आप राजस्थान बोर्ड और एनसीईआरटी की बुक्स जो है उनमें से जो आपके नोट्स में नहीं है वो बुक्स पढ़ के उसमें नोट्स के साथ इंक्लूड कर लेवें। उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि नहीं इससे भी ज़्यादा मुझे पढ़ने की ज़रूरत है या इससे ज़्यादा पढ़ के मैं और अच्छी मेहनत कर सकता हूँ और अच्छे नंबर ला सकती हूँ, तो आप बेस बुक जो है हर सब्जेक्ट की उसको आप आधार बना सकते हैं। ठीक है।
Hello hello, good afternoon ma'am.
हाँ, गुड आफ्टरनून।
जैसा कि कहा जा रहा है कि दिसंबर तक प्रीलिम्स हो सकते हैं, मेरी आवाज़ आ रही है आप तक?
हाँ हाँ, बोले आप।
तो अगर दिसंबर या जनवरी तक प्रीलिम्स होते हैं और मेंस भी होते हैं टाइम पे, तो क्या इतना टाइम अभी पर्याप्त है अगर अभी से शुरू की जाए तैयारी तो?
अगर दिसंबर में प्रीलिम्स होता है, सितंबर अक्टूबर, चार महीने आपको मिल जाएंगे। I think चार महीने प्रीलिम्स के लिए सफिशियंट है। आप अगर जम के मेहनत करें, पाँच सात घंटे पर डे अगर आप स्टडी करें तो आप आराम से प्रीलिम्स निकाल सकते हो। प्रीलिम्स के बाद में आपको तीन चार महीने का टाइम मिल जाता है मेंस के लिए, तो सफिशियंट टाइम है। आप अगर सिलेबस को लेके अपनी एक स्ट्रेटेजी बनाएं कि भाई इस सब्जेक्ट में इतना टाइम देंगे, इस सब्जेक्ट को इतना टाइम देंगे, और चार महीने में प्रीलिम्स, पहले जो सब्जेक्ट प्रीलिम्स और मेंस में जो कॉमन सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट आप तैयार कर ले तो प्रीलिम्स तक आपके वो सब्जेक्ट जो मेंस में भी काम आएंगे और प्रीलिम्स में भी काम आएंगे वो तैयार हो जाएंगे। और प्रीलिम्स के बाद में जो आपको टाइम मिलेगा उसमें जो कॉमन सब्जेक्ट है वो तो आपके एक बार तैयार हो ही गए हैं, जो मेंस में केवल मेंस में सब्जेक्ट है वो आपको तैयार करने का टाइम मिल जाएगा। तो इतना टाइम सफिशियंट है। बक-, <laughs> बाकायदा कि आपके इरादे मजबूत हो, आपको मेहनत करने की कुव्वत हो आप में, और आपको मंजिल तक जाने की आप में जिद हो, तो समय कम नहीं है इतना। अगर दिसंबर में एग्जाम होता है तो ये सफिशियंट टाइम है आपके लिए।
लेकिन जो सब्जेक्ट्स लाइक सिर्फ मेन में है, प्रीलिम्स में नहीं है, तो उनको प्री होने के बाद भी अपन तैयार कर सकते हैं या एटलीस्ट हमें एक बार पहले पढ़ लेना चाहिए पूरा?
हम्म। अगर आपके पास समय हो तो पहले भी पढ़ लें, पर अगर दिसंबर में मान लो प्रीलिम्स होता है तो मैं यही सजेस्ट करूंगी कि आप पहले प्रीलिम्स और मेंस में जो कॉमन सब्जेक्ट है वो पढ़ लें, उसके बाद मेंस में जो सब्जेक्ट है वो तैयार कर लें। अगर आपके पास समय बच जाता है प्रीलिम्स और प्रीलिम्स होने तक कि भाई आपने प्रीलिम्स मेंस में जो कॉमन सब्जेक्ट है वो तैयार कर लिए, उसके बाद भी आपके पास समय है तो आप मेंस वाले सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं।
एक लास्ट सवाल मेरा, जैसा कि आपके फोर्थ पेपर में काफ़ी अच्छे मार्क्स है जैसा कि सुनने में आया, तो लाइक हिंदी भी स्कोरिंग होता है और इंग्लिश भी स्कोरिंग होता है या दोनों सब्जेक्ट स्कोरिंग है अगर आप अच्छे से करें तो?
देखो आ, मेरे 148 मार्क्स है फोर्थ पेपर में, 91 मार्क्स आउट ऑफ 120 हिंदी में है और 57 मार्क्स जो है वो आउट ऑफ 80 इंग्लिश में है। तो मुझे ये लगता है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों बराबर से स्कोरिंग सब्जेक्ट है। ऐसा नहीं है कि हिंदी में अच्छे मार्क्स आते हैं इंग्लिश में नहीं आते, या इंग्लिश में अच्छे मार्क्स आते हैं हिंदी में नहीं आते। अगर आप दोनों सब्जेक्ट की अच्छे से मेहनत करते हैं, अच्छे से प्रिपेयर करते हैं, व्याकरण और कंपोजिशन पार्ट दोनों, तो आपके दोनों ही सब्जेक्ट अच्छे स्कोरिंग है और आपको अच्छे मार्क्स दिला सकते हैं।
Thank you.
Okay.
सब उच्चारण का तो क्या आपको जैसे मेंस में तो लिखना होता है तो लिखने में कि स्पेलिंग मिस्टेक जो ग्रामर की ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं होनी चाहिए आपकी। हिंदी वाले जो ग्रामर है, ग्रामर में तो अगर आप लिखने में गलती करते हैं, मात्रा की गलती करते हैं तो तो आपके वैसे ही नंबर कटेंगे, क्योंकि ग्रामर में नंबर ही इसी चीज़ के होते हैं कि आप किस तरह से लिख रहे हैं। अगर आप शब्द गलत लिख रहे हैं, मात्रा भी गलत लगा रहे हैं तो भी आपके नंबर कट सकते हैं। और हिंदी में स्पेशली जैसे हिंदी में अगर आप फोर्थ पेपर में ग्रामेटिकल मिस्टेक आपके होती है तो इसके नंबर कट सकते हैं, क्योंकि लैंग्वेज का पेपर है, उसमें आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि लैंग्वेज में आप कम से कम गलती नहीं करें। बाकी जो फर्स्ट सेकंड थर्ड पेपर है उनमें अगर थोड़ा बहुत उन्नीस बीस होता है तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। नहीं तो स्पोकन में तो आपको इंटरव्यू में जरूरत पड़ती है। सुधारने के लिए पढ़े, अच्छे अच्छे नोवेल पढ़े और उनको उन जिन शब्दों का उच्चारण आप नहीं कर पा रहे हैं उन शब्दों को अलग से लिख लेवें, उनको उच्चारण करने की कोशिश करें। आजकल तो यूट्यूब गूगल पे आपको मिल जाता है प्रोनाउंसिएशन, इसी किस तरह की प्रैक्टिस करना चाहते हैं आप। तो बोलने में तो क्या दिक्कत होती होगी मेरे हिसाब, हिंदी में तो क्या दिक्कत होती होगी? हाँ, तो जो जो शब्द आपसे आपको लगता है कि उच्चारण नहीं हो रहा है ढंग से, उन शब्दों को लिख लेवे और उनको पाँच दस बार बोले तो ठीक हो जाएगा। इसमें बड़ी बात नहीं है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा है ना।
Good good afternoon ma'am.
हाँ, गुड आफ्टरनून।
मैम मेरा क्वेश्चन था कि uh, एक आरएस के जो नोट्स होते हैं अपने पास किसी इंस्टीट्यूट जी मैम।
माइक थोड़ा पास में रखो।
मैम जो आरएस के अपने पास कंटेंट जो नोट्स होते हैं या रेफरेंस बुक होती है वो भी मतलब uh, बहुत सारी होती है।
हाँ।
और फिर अपन टॉपर्स के इंटरव्यू में ये एक चीज़ नोट करते हैं कि उनका ये एक कॉमन स्टेटमेंट ये था कि जो हमारे सेल्फ नोट्स हैं उससे हमने ये रैंक मतलब हासिल की है। तो उसकी क्या स्ट्रेटेजी, क्योंकि इतना पढ़ भी नहीं पा रहे हैं और वो इस सेल्फ मतलब नोट्स बना के वो कर रहे हैं, तो उसके लिए थोड़ा कुछ आप बताएंगे।
देखिए, रिसोर्सेज तो है, आज का जो युग है डिजिटल युग है, इसमें अनलिमिटेड रिसोर्सेज है अपने पास। समस्या ये है कि उनमें से कौन से ऑथेंटिक सोर्स है, कौन कौन सी बुक्स पढ़नी है, वो आपको छांटना होता है, नहीं तो अथाह भंडार हो जाता है आपके पास। आजकल टेलीग्राम, व्हाट्सएप, सोशल मीडिया के माध्यम से इतनी सारी बुक्स, इतने सारे नोट्स आपके पास आ जाते हैं कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। ये नोट्स पढ़ते हैं तो ये भी अच्छे कि हाँ ये भी अच्छे नोट्स बनाए हुए हैं, ये बुक है इसमें भी अच्छा अच्छे से समझाया हुआ, अच्छे से पढ़ाया हुआ। तो ये जो कंफ्यूजिंग स्टेट जो होता है आपका, उसमें आपको ये करना है कि जो बेस बेस जो नोट्स है, जैसे अगर आप स्प्रिंग बोर्ड से कोचिंग कर रहे हैं तो आप बेस को स्प्रिंग बोर्ड के नोट्स को बना लीजिए। उसके बाद में जो जैसे राजस्थान बोर्ड की बुक्स हो गई, एनसीईआरटी की बुक्स हो गई, उन बुक्स में से जो आपके नोट्स में इंक्लूड नहीं है वो वाला पार्ट आप उसमें से पढ़ के अपने नोट्स में जो नोट्स हैं स्प्रिंग बोर्ड के उसके साथ ही पेज में अटैच कर लेवें, या खुद से अलग से एक कॉपी बना लेवें नोट्स की, जिसमें अलग अलग सब्जेक्ट का, इस सब्जेक्ट में ये टॉपिक नोट्स में नहीं है तो वो आप खुद से लिख लेवें उस एक नोटबुक में, ताकि वो एक जाई हो जाएगी आपके पास, आपको बार बार से वो बुक्स देखनी नहीं पड़ेगी। इसी तरह से बेसिक बुक्स जो आप पढ़ते हैं, मान लो लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हो ज्योग्राफी की या इकोनॉमिक्स की, कोई सी भी बुक आप पढ़ रहे हैं, उसमें से जो टॉपिक आपको लगा कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, ये मेंस में पूछा जा सकता है या पिछली बार पूछा गया है, तो उस टॉपिक के आप नोट्स बना के खुद से जो नोटबुक आप बनाते हैं उसमें अलग से लिख लीजिए, ताकि आपको बार बार वो वापस से बुक देखने की ज़रूरत नहीं पड़े। बहुत ज़्यादा बुक्स देखने से याद होता नहीं है और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है कि ये यहाँ से पढ़े कि नोट्स से पढ़े या खुद के नोट्स से, तो खुद के बनाए हुए नोट्स होते हैं तो आप उसमें से ज़्यादा अच्छे से पढ़ सकते हैं, याद भी ज़्यादा अच्छे से होता है और एक पिक्चराइजेशन हो जाता है। आप खुद से लिखते लिखते हैं तो यहाँ उस लाइन में ये लिखा हुआ है, उस पैराग्राफ में ये लिखा हुआ है, इस तरह से आप स्ट्रेटेजी अपनी रख सकते हैं। बाकी आप ये करें कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर हैं, चाहे मेंस के हो चाहे प्रीलिम्स के हो, उनको आप देखें, डाउनलोड कर लें आरपीएससी की साइट से और उनको देखें कि उनमें किस तरह से पूछा गया है, आरपीएससी की डिमांड क्या है, वो क्या जानना क्या चाहती है आपसे, आपका जो सिलेबस है उसमें से कैसे क्वेश्चन बनाए जाते हैं। सिलेबस में सीधी सीधी लाइनें उठाई जाती है, क्वेश्चन जो बनाए जाते हैं तो सीधी सीधी लाइनें उठाई जाती है। तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आरपीएससी क्या डिमांड करती है आपसे और आप उन क्वेश्चंस के आंसर किस तरह से लिख सकते हैं। और किसी का कोई क्वेश्चन?
मैम आरएस बनने के लिए व्यक्तित्व में कौन कौन से गुण होने चाहिए हमारे और उनको मतलब हम किस तरीके से अपने अंदर
देखिए, आरएस बनने के लिए कौन कौन से गुण होने चाहिए इसकी कोई परिभाषा ऐसे तो है नहीं। आप एथिक्स जब पढ़ेंगे मेंस के पेपर में तो वहाँ पे बहुत सारे गुण आप, आपको मिल जाएँगे कि एक आरएस बनने के लिए या एक आरएस अधिकारी में क्या क्या गुण होने चाहिए। आप में जो अभी जो गुण होना चाहिए मेरे हिसाब से वो ये होना चाहिए कि मेहनत करने की जिद, कि आपको मेहनत करनी है, किसी भी किसी भी कॉस्ट पे आपको मेहनत करनी है और आपको सफल होना है। अनुशासन आप बनाए रखेंगे अपने आप में और डेडिकेटेड रहेंगे अपने लक्ष्य के प्रति, यही यही गुण है जो आपको आरएस बनाएगा और आरएस बनने के बाद भी आपको एक सफल प्रशासनिक अधिकारी बना सकेगा। बाकी सारे गुण तो आप एथिक्स में पढ़ लेंगे, यहाँ पे लिस्ट नहीं बनानी है आपको, बस अपने आप को अनुशासित रखें, संयमित रखें, मोटिवेटेड रखें, खुद से मोटिवेटेड रखें या बाहरी जो भी सोर्सेज हैं उससे मोटिवेटेड रखें और मेहनत करें, क्योंकि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी और एक लंबे टाइम तक एक मेहनत का एक फेज में आपको अपने आप को बांधे रखना पड़ेगा, तब जाके आप सफल हो पाएँगे। ऐसे नहीं है कि dileep sir हमेशा कहते हैं मसाणिया वैराग, मसाणिया वैराग से सफलता नहीं मिलती है ना। आपको अपने आप को उस उस फेज में डालना होगा कि हाँ मुझे साल भर अच्छे से मेहनत करनी होगी, अपने आप को बाकी सारी चीज़ों से मुक्त रहते हुए केवल पढ़ाई पे ही ध्यान देना है, पढ़ाई करनी है, अपनी मंजिल पाना है। इसी के प्रति अगर आप डेडिकेटेड रहेंगे तो आ, मैं निश्चित तौर पर ये कह सकती हूँ कि आने वाले टाइम में आप यहाँ स्टेज पे आके बच्चों को गाइड करेंगे, मोटिवेट करेंगे उनको और अपनी अपनी सफलता जो पाई है उनके सूत्र आप आने वाली जनरेशन को बताएँगे।
मैम आपने ऑनलाइन या ऑफलाइन बैच लिया था मैम?
कहाँ से बोल रहे हैं?
यहाँ से, यहीं से बोल रहा हूँ। अभी मेरा क्वेश्चन है, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपने ऑफलाइन लिया था बैच या ऑनलाइन लिया था स्प्रिंग बोर्ड से?
अच्छा अच्छा। नहीं, ऑनलाइन की जो सुविधा है वो अभी आपके लिए साल दो साल से ये कोरोना आने के बाद हुई है। मैं स्प्रिंग बोर्ड अकेडमी जोधपुर की स्टूडेंट रही हूँ और वहाँ से मैंने ऑफलाइन ही क्लासेज ली थी, कुछ कुछ क्लासेज वहाँ से ली थी।
मेरा सवाल ये है कि लाइक ऑफलाइन में क्या एक्स्ट्रा एडवांटेज अपने को मिलता है?
बिल्कुल, ऑफलाइन क्लासेस जो होती है उसमें आप आ, क्लास का जो माहौल है उसमें बैठे रहते हैं तो उसमें एक बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलती है। कंपटीशन का जो भाव है वो क्लास में बैठ के आपको जो आता है वो ऑनलाइन क्लासेस में रूम में बैठकर नहीं आ सकता। आप यहाँ पे पढ़ेंगे, याद करेंगे, अपने दोस्त को सुनाएँगे या लिखा हुआ बताएँगे, उसका लिखा हुआ देखेंगे, या जो यहाँ जो माहौल है उस माहौल में अपने आप को पाएँगे कि हाँ एक अभ्यर्थी हैं आप और आरएस बनने के लिए तैयारी कर रहे हैं। ये भाव जो है आपके अंदर लगातार आता रहेगा, तो इससे आप अपने आप को उस लक्ष्य के प्रति मोटिवेटेड रख पाते हैं। तो ऑफलाइन क्लासेस का तो नो डाउट फ़ायदा होता ही है, और जहाँ तक संभव हो मेरे हिसाब से आपको क्लासरूम में बैठ के ही क्लास लेनी चाहिए। अगर किसी तरह की मजबूरी हो तो वो अलग बात है, बाकी ऑफलाइन क्लासेस का तो कोई मुकाबला है नहीं। और कोई क्वेश्चन? अभी आप फाउंडेशन बैच शुरू करेंगे, आपका फाउंडेशन बैच जब भी सप्ताह भर में दस दिन में शुरू होगा, तो उसके साथ साथ आप ये करें कि न्यूज़पेपर, हाँ
हेलो मैम ये पर डे कितने घंटे स्टडी करनी चाहिए?
अभी आप क्या कर रहे हैं, मतलब ग्रेजुएशन हो गया है या किसी सर्विस, ग्रेजुएशन हो गया, किसी सर्विस में हैं आप?
हाँ ग्रेज ग्रेजुएशन हो गया मैम। हाँ और आर नहीं चल रही है मैम तैयारी।
हाँ, आरएस की तैयारी चल रही है, तो आपके पास जो बेसिक आपकी मूलभूत आवश्यकताएँ हैं खाने पीने सोने के अलावा, जितना टाइम आपके पास बचता है उतना टाइम आपको पढ़ाई में ही लगाना है, दूसरा आपके पास काम है नहीं, है ना?
आर एस की तैयारी चल रही है। Okay ma'am thank you.
जितना ज़्यादा आप टाइम पढ़ाई में देंगे उतना ही ज़्यादा आपको प्रतिफल मिलेगा, नो डाउट मिलेगा।
और अगर आप ग्रेजुएशन करने के बाद सिर्फ आरएस की तैयारी कर रहे हैं तो यही बात है कि जो आपका मूलभूत आवश्यकताओं के अलावा जो समय है, खाना पीना सोना, उसके अलावा जो समय है उसमें आप कभी कभार जो आपकी हॉबी है उसको परस्यू करें, मूवीज देखें, सॉन्ग्स वगैरह सुन लें। ट्वेंटी फोर आवर्स आप पढ़ भी नहीं सकते हैं, जितना टाइम आप दे सकते हैं उतना टाइम पढ़ाई में देवें। वैसे भी आप दस घंटे से ज़्यादा कितनी भी कोशिश कर ले दे नहीं सकते, बट करना यही है कि दूसरी चीज़ों में बिजी नहीं रखना है, पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ों में ही है। जैसे यूट्यूब पे आप कुछ देख रहे हैं तो उसमें प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेटेड कुछ चीज़ें हो, कुछ मोटिवेशन ही हो, और कुछ नहीं तो मोटिवेशन हो, कुछ किस तरह का कोई ट्रिप्स बता रहे हैं कि भाई प्रीलिम्स में किस तरह से आप कर सकते हैं, मेंस में राइटिंग प्रैक्टिस किस तरह से सुधार सकते हैं, तो इस तरह इस तरह की चीज़ें देखते रहें, उनमें अपने आप को एंगेज रखें। कुल मिला के जो आरएस की जो तैयारी कर रहे हैं या जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं उससे संबंधित विषय जो हैं उसी को देखते रहें, उसी को पढ़ते रहें, तो आप अपने आप को उस मेहनत वाले फेज में और उस लक्ष्य के प्रति समर्पित रख पाएंगे। हाँ, तो मैं बता रही थी कि फाउंडेशन बैच जैसे ही आपका शुरू होता है, आप पढ़ना शुरू करेंगे यहाँ पे जो बेसिक सब्जेक्ट्स है वहाँ उनसे शुरुआत करते हैं हमेशा। तो इसके साथ साथ आप एक आदत बना लेवें कि न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू कर देवें। न्यूज़पेपर आप अभी तो नहीं पढ़ते होंगे, लेकिन जैसे ही आपकी क्लासेस शुरू हो, आप सप्ते भर में दस दिन में आपकी क्लासेस का रूटीन सेट हो जाए, उसके बाद आप न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू कर देवें। यूट्यूब पे कुछ न्यूज़ चैनल है, उनकी न्यूज़ देखते रहें, उनमें जो करंट अफेयर्स हैं उनको अच्छे से समझाया जाता है, डिबेट भी होती है, कुछ डिस्कशन भी यूट्यूब चैनल पे होते हैं, तो वो आप देखते रहें। और न्यूज़पेपर में से जैसे एडिटोरियल वाला जो पेज है, संपादकीय पेज है, उसे पढ़े। उसमें से शुरू शुरू में हो सकता है आपको कुछ भी समझ में नहीं आए, शुरू शुरू में आप वही कि रामदेवरा जातरू जा रहे हैं, इनकी दुर्घटना यहाँ हो गई वहाँ हो गई, <laughs> गायों में लंपी स्किन डिजीज फैल रही है, वो न्यूज़ आप पढ़े। शुरू शुरू में यही होता है कि क्या पढ़ना होता है ये समझ में नहीं आता है, और उन चीज़ों में इंटरेस्ट भी नहीं आता है, क्योंकि संपादकीय में अब एक बहुत बौद्धिक चिंतन गहनता, बौद्धिक गहनता की बात की गई होती है, और उस लेवल पे अपन शुरू शुरू में पहुंच नहीं पाते, तो लगता है इसमें कौन बोरिंग सा सब्जेक्ट है, कौन पढ़े। तो शुरू शुरू में अगर आपको ये अपीलिंग लगता है।
हेलो मैम नमस्ते।
हाँ नमस्ते।
मैम तैयारी करते समय कौन कौन सी समस्याएं आती हैं उसके बारे में और बता दीजिए।
समस्याएं तो तुम जब तैयारी शुरू करोगे तब समस्याएं कौन कौन सी आएगी वो सामने आ जाएगी तुम्हारे।
मैम आपने कौन कौन सी समस्याएं फेस की मतलब उनके बारे में कुछ।
देखो समस्याएं जो होती है पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। मेरी समस्याएं कुछ अलग रही होंगी, आपकी समस्याएं कुछ अलग रहेंगी, इनकी समस्या कुछ अलग रहेगी। हर व्यक्ति की समस्या अलग अलग होती है और पढ़ाई से संबंधित भी अलग अलग होती है ना।
नहीं मैम पढ़ाई से संबंधित।
हो सकता है एक चीज मेरे को एक बार पढ़ने में, दो बार पढ़ने में याद हो जाती है, आपको चार बार पढ़ने में वो चीज याद नहीं होती है। तो समस्याएं जो होती है, समस्या बेसिकली कुछ होती नहीं है, अपन दिमाग में बिठा लेते हैं उस चीज को कि ये समस्या है। बाकी पढ़ाई में समस्या क्या हो सकती है, आप अगर पढ़ाई करते हैं जो चीज़ पढ़ाई जाती है यहाँ पर उसको आप वापस जाके रिवाइज करते हैं घर पे एक बार दो बार, तो वो चीज़ें याद हो जाती है आपको। पढ़ाई में किस तरह की समस्या, मुझे तो पढ़ाई करते टाइम तो कोई समस्या आई नहीं। शुरू शुरू में वैसे हो सकता है कि भाई जैसे आप लिख रहे हो, पेपर दे रहे हो, प्रीलिम्स का पेपर दे रहे हो, पहली बार आप पेपर दे रहे हो, उसमें आप क्वेश्चन पूरे अटेंड नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, आपसे पेपर पूरा नहीं हो पा रहा है, तो आपको लगता है कि नहीं ये तो होगा ही नहीं, आगे डीमोटिवेट हो जाते हैं शुरू शुरू में। तो ऐसा सबके साथ होता है, ये एक जनरल बात है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, जिसने भी पहली बार लिखा पेपर, प्रीलिम्स का हो चाहे मेंस का हो, पहली बार में आप अपना बेस्ट देंगे तो भी आपकी जो एक्सपेक्टेशंस होगी या जो टीचर की जो एक्सपेक्टेशंस होगी वहां तक आप नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि आपकी शुरुआत है। लेकिन वो शुरुआत अगर आपने अच्छे से कर दी और उसको कंटिन्यू अगर आपने रख लिया, प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज के पेपर दे रहे हैं, पहला पेपर दिया, उसमें मान लो आपको 200 में से 60 ही नंबर आए, 50 ही नंबर आए, उससे आप डीमोटिवेट हो, हो गए और अगला वाला पेपर नहीं दिया, तो आप कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। अगर 60 नंबर भी आए, 50 नंबर भी आए और आप ये कर लें कि भाई नहीं मैंने पहली बार दिया था, मैंने जितनी मेहनत हो सकती थी करी, ये ये कमियां मेरी रही है, इन इन कमियों को सुधारते हुए अगर आप उस प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखेंगे तो आप प्रीलिम्स होते होते या 5-10 टेस्ट देने के बाद अपने आप को जो टॉपर की जो लाइन होती है 10 तक के, उसमें अपने आप को पाएंगे।
हेलो ma'am मैम आरएएस की तैयारी करने का सही टाइम कौन सा है?
ये समस्या हो सकती है। और तो
ट्वेल्थ के बाद ही करें या फिर ग्रेजुएशन के बाद?
अभी आप क्या कर रहे हो?
ग्रेजुएशन कर लिए मैम।
ग्रेजुएशन कर ली तो आपका तो यही सही समय है। आप सॉफ्टवेयर अब दूसरों के लिए पूछ रहे हैं, छोटे भाई बहन के लिए,
मैम मैंने मैंने थोड़ी बहुत तैयारी ट्वेल्थ से भी की थी तो।
तो बहुत अच्छी बात है, वो तैयारी आपके काम आ जाएगी यहाँ पर। देखिए तैयारी करने का कोई सही समय नहीं होता है कि ग्रेजुएशन, वैसे ग्रेजुएशन जो है मिनिमम वहाँ पे क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ग्रेजुएशन ग्रेजुएट आप होने चाहिए आरएस का एग्जाम देने के लिए, तो वो तो आपको करनी ही करनी है। इसके बाद में भी अगर आपने मान लो ग्रेजुएशन 2010 में की, अब आपको लगता है कि आप किसी भी सर्विस में हैं, कोई बिजनेस कर रहे हैं या किसी भी तरह का कोई एडवेंचर कर रहे हैं, फिर आपको लगता है कि नहीं आरएस की तैयारी करनी है, तो वही आपका सही समय है। कोई सही समय नहीं होता है, जब जागे तब सवेरा, ठीक है। तो अगर आप ग्रेजुएशन के बाद, पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद, सर्विस करने के 10 साल बाद या पढ़ाई से लिंक छूटे हुए 10 साल हो गए, फिर भी आपको लगता है और आप में वो वो चीज़ें हैं, वो कुव्वत है कि आप मेहनत कर सकते हैं, आप में आपका हौसला नहीं डगमगाता है, तो वही आपके लिए सही समय है, परफेक्ट टाइम है, ठीक है। आपके ग्रेजुएशन हो गया तो आपके लिए तो सबसे बढ़िया समय यही है, मुहूर्त निकलवाने की जरूरत नहीं है, फाउंडेशन की फाउंडेशन में ज्वाइन कर लो या तैयारी करना शुरू कर दो आरएस की, ठीक है।
मैम आर एस की तैयारी के दरमियान आपने।
कुछ अन्य कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम दिए थे क्या?
आ, मैं सर्विस में थी पहले भी, एलडीसी रही हूँ मैं छः साल ग्राम पंचायत में 2013 से 2019 तक। तो एलडीसी रहते हुए ही मैंने तैयारी की थी। तो दूसरा आरएस के अलावा मैंने किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी नहीं की थी, चूँकि मैं पहले से सर्विस में थी तो ये था कि सर्विस तो है ही है पहले से, अगर अब आगे अगर कुछ तैयारी करनी है तो आरएस की तैयारी करनी है, बाकी मैंने कोई पेपर दिया नहीं। तो आपका ये है कि वही पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। अगर आप आरएस की तैयारी कर रहे हैं और आपको लगता है कि सिर्फ आरएस की तैयारी आप नहीं कर सकते, आपकी जो भी परिस्थितियाँ हैं, जो भी समस्याएँ हैं तथाकथित, उनकी वजह से, तो आप दूसरे जो भी कंपटीशन एग्जाम हैं उनको भी आप उनमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उनको भी आप तैयारी कर सकते हैं। हो सकता है उसमें आपका नंबर आ जाए और आपको एक बेस मिल जाए, उसके सर्विस में रहते हुए भी आप तैयारी कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत है नहीं। और किसी का कोई कुछ? हाँ,
हेलो नमस्कार मैम।
क्या हिंदी में मैक्सिमम मार्क्स कैसे लाए जाए? ऐसा ट्रिक्स? देखो, पढ़ाई की कोई ट्रिक्स नहीं होती है ना। पढ़ाई का ऐसा नहीं है कि मेरे पास ऐसा कोई गुरु मंत्र नहीं है कि मैं आपको दे दूँ और फिर आपके कि फोर्थ पेपर में 148 नहीं 150 160 नंबर आ जाए। इस चीज की कोई ट्रिक्स नहीं है। आप पढ़ते टाइम जैसे ग्रामर पढ़ रहे हैं तो वो अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं कि भाई जैसे ग्रामर के शुरू के दो चार पेज पढ़े एक दिन में, दो टॉपिक उठा लिए, उसके दो चार पेज पढ़े, दूसरे दिन उनको वापस रिवाइज किया, तीसरे दिन उनको एक बार फिर से देख लिया, तो वो चीज़ें आपकी परमानेंट मेमोरी में चली जाती है। ठीक है। बाकी कंपोजिशन वाला पार्ट जो है उसको आप बराबर से तैयार करें, उसकी रिटर्न प्रैक्टिस करें। फोर्थ पेपर में जो गलती रहती है या जो इग्नोरेंस रहती है वो यही रहती है कि अपन ग्रामर पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, कंपोजिशन वाला पार्ट अपने इग्नोर कर देते हैं, सीधा जाके परीक्षा में वहाँ एग्जाम हॉल में ही लिखते हैं। तो पहली बार आप कोई चीज़ लिखोगे तो निश्चित तौर पर आपसे गलतियाँ तो होंगी, ठीक है। तो आप कंपोजिशन वाले पार्ट की प्रैक्टिस करें, ग्रामर वाले पार्ट की प्रैक्टिस करें। इसके अलावा मेरे पास कोई जादू मंत्र है नहीं कि मैं आपको बता दूँ और उससे आपका कि फोर्थ पेपर में अच्छे नंबर आ जाएं। फोर्थ पेपर या कोई सा भी पेपर है वो प्रैक्टिस मांगता है। जितना ज़्यादा आप लिखोगे, मेंस के टेस्ट सीरीज आप जितनी ज़्यादा लिखोगे, खुद से जितने ज़्यादा आंसर लिख के तैयार करोगे, दूसरों से चेक करवा के उसको इवोल्यूट करोगे कि भाई किस तरह से कमियां रह गई है, किस तरह से उनको सुधारा जा सकता है, वो जितना ज़्यादा आप करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा और उतना ही ज़्यादा आपके मार्क्स अच्छे आ जाएंगे। हम्म
मैम अभी आपने जो एडिटोरियल का न्यूज़पेपर में एडिटोरियल जो पेज है उसका जो जिक्र किया, तो मैम उसमें एडिटोरियल के लिए जो अपना ये एडिटर है जो, तो वो इंटेलेक्चुअल अपना जो है डेवलपमेंट करता है, तो उसके लिए सिर्फ एक ही न्यूज़पेपर प्रेफर करें या फिर उसके लिए अलग से भी, क्योंकि फिर अगर हम एक ही एडिट एडिटोरियल पढ़ेंगे तो एक ही एडिटर एडिटर जो है उसके विचार हमारे जो है अंदर प्रवेश करते हैं।
हम्म
क्या इसके लिए हम दूसरा भी प्रेफर कर सकते हैं उसके साथ ही अपने सिर्फ?
देखिए, अगर आपके पास समय है और आपको पढ़ने की आदत है और अच्छे से आप पढ़ सकते हैं तो आप दो न्यूज़पेपर पढ़ लीजिए। एक एक विचारधारा का कोई न्यूज़पेपर है, उससे आपको लगता है कि आप उससे ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाएँगे तो आप दो न्यूज़पेपर पढ़ लीजिए ताकि एक चीज़ पे आपके पास दो पक्ष भी हो जाएँगे उस चीज़ के। मान लो किसी भी टॉपिक पे बात कर रहे तो एक एक विचारधारा वाला व्यक्ति जो बात कह रहा है और दूसरी विचारधारा वाला जो व्यक्ति बात कह रहा है, उन दोनों का जो बैलेंस है वो हो जाएगा। नहीं तो आप एक न्यूज़पेपर भी पढ़े, वो भी सफिशियंट है, फिर भी अगर आप पढ़ना चाहें तो दो तीन जितना आप पढ़ सकते हैं उतना पढ़ें, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आरएस का जो है करंट अफेयर्स का रोल इतना रहता है कि बहुत ज़्यादा एनालिटिकल क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं आरएस में, करंट अफेयर्स से फैक्चुअल क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आप देश दुनिया में, राज्य में क्या चल रहा है ये अगर आप मोटा मोटी आपको आइडिया होगा तो आप आरएस एग्ज़ाम तो निकाल ही सकते हैं। बाकी आप जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतना आपका बौद्धिक विकास होगा, वो आपके लिए अच्छा है। दो न्यूज़पेपर, तीन न्यूज़पेपर जितना आप चाहें पढ़ सकते हैं, बट शुरू शुरुआत तो आप एक ही न्यूज़पेपर से करें।
हेलो नमस्कार मैम। हेलो।
हाँ नमस्ते।
मैम मेरा यह डाउट है कि मैं अभी आरपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ, आगे इन फ्यूचर में यूपीएससी का अटेम्प्ट भी देना चाहता हूँ, तो मेरी आरएस की रणनीति, आरएस की प्रिपरेशन के साथ क्या रणनीति होनी चाहिए?
डाउट डाउट है आपको अभी कि आप आर आर एस की तैयारी कर रहे हैं फिर आप यूपीएससी की तैयारी करेंगे?
नहीं मैम,
डाउट क्या है?
नहीं मैम, नहीं
तो डाउट क्लियर करें कि कहाँ आरएस बनना है कि आईएएस बनना है।
नहीं मैम, मैं पहले आरपीएससी देना चाहता हूँ, उसके बाद मैं इन फ्यूचर वो यूपीएससी का प्लान कर रहा हूँ।
देखिए, बाद में आगे और पीछे कुछ नहीं होता है। अभी अभी जो आप सोच रहे हैं वो आरएस का सोच रहे हैं, आरएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो बाद में सोचेंगे यूपीएससी, बाद में कैसे सोचेंगे?
यस मैम।
आरएस बनने के बाद बाद तो आपको टाइम मिलेगा नहीं कि आप आरएस बनने के बाद यूपीएससी की तैयारी।
नहीं मैम, नहीं मैम, आरएस की प्रिपरेशन के साथ क्या रणनीति होनी चाहिए?
तो आरएस की प्रिपरेशन के साथ ऐसा है कि जो यूपीएससी में और आरएस में जो कॉमन सब्जेक्ट है उनकी तैयारी आपकी हो जाएगी।
Yes ma'am,
यूपीएससी में ऑप्शनल होता है, ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको लेना पड़ता है।
yes ma'am, yes ma'am, वही doubt.
RS में जनरल सब्जेक्ट है, चारों पेपर जो हैं सभी के लिए बराबर होते हैं। मीडियम कौन सा है आपका? हिंदी।
Ma'am Hindi medium.
अच्छा, तो मीडियम मीडियम की भी थोड़ी सी दिक्कत रहती है यूपीएससी में, तो आप ये कर लें कि अपना ऑप्शनल क्या है वो चुन लें कि आप किस किस विषय से।
Ma'am Hindi literature, ma'am Hindi literature.
हाँ, तो हिंदी लिटरेचर को आप तैयार करते रहे साथ साथ, और जो कॉमन सब्जेक्ट है यूपीएससी आरपीएससी के वो कॉमन सब्जेक्ट पहले तैयार कर लें, और बाद में अगर आप पहले आरएस देना चाह रहे हैं तो पहले आरएस का जो सिलेबस है उसको कवर करें, और यूपीएससी बाद में देना चाहें तो जो सब्जेक्ट बच जाएँ वो यूपीएससी का बाद में तैयार कर लें।
Yes ma'am.
अप्रोच जो है थोड़ा सा फर्क है अप्रोच में। यूपीएससी में जो है ये दो नंबर पाँच नंबर इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, वहाँ एनालिटिकल ज़्यादा पूछा जाता है, विश्लेषणात्मक जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आपको जो अपनी अप्रोच है वो थोड़ा सा ब्रॉड करना पड़ेगा ताकि आप आरएस और यूपीएससी की साथ साथ प्रिपरेशन कर सकें। वैसे आपको डाउट नहीं रहना चाहिए, अभी से क्लियर कर लें कि आरएस की तैयारी करनी है तो आरएस की करें, अगर यूपीएससी की करनी है तो आप यूपीएससी की तैयारी करें।
मैम प्रॉपर पहले तो आरएस की तैयारी करनी है, उसके बाद में मैं यूपीएससी का अटेम्प्ट देना चाहता हूँ।
कोई बात नहीं, तो पहले आरएस की कर लीजिए, जो कॉमन सब्जेक्ट है वो तैयार हो जाएँगे। बाद में जब आपका मन करे कि हाँ अब आरएस से मन भर गया है तो आप यूपीएससी की तैयारी कर लें। ठीक है।
नहीं मैम, मतलब ऑप्शनल सब्जेक्ट को साथ में प्रिपेयर अभी से स्टार्ट करूँ या ऑप्शनल सब्जेक्ट को अभी से प्रिपरेशन उसकी स्टार्ट करूँ आरएस के साथ में या फिर अलग से करूँ?
क्या? देखिए, ये आपका क्वाइट पर्सनल डिसीजन रहेगा कि आप पहले आरएस की तैयारी करना चाहते हैं या यूपीएससी की। वैसे आ, मैं कह रही हूँ आपको कि अप्रोच दोनों की फर्क है अप्रोच में, तो आप दोनों की तैयारी दो नावों पे सवारी करने से बेहतर है कि आप एक ही नाव पे सवारी करें। आपका अगर लक्ष्य यूपीएससी में जाना है तो आप उसी को प्रेफर करें, उसी की तैयारी करें अच्छे से। और अगर आपको लगता है कि पहले मतलब लाइक सो कैजुअल कि पहले आरएस की कर लेते हैं फिर आरएस में हो जाएगा तो फिर यूपीएससी का देख लेंगे, वैसे वैसे इतना कैजुअल नहीं होना चाहिए, बट फिर भी आपकी जैसी आपका डिसीजन, जैसी आपकी इच्छा।
Okay, thank you ma'am.
ठीक, ओके। क्या क्वेश्चन नहीं सुनाई? तालियाँ मत बजाओ, पहले क्वेश्चन सुन। कहना क्या चाहता है? नहीं, माइक दो इनको। लैंग्वेज का क्या क्या पूछ रहे हैं? इंटरनेशनल इंटरनेशनल रिलेशन का क्या? आईआर का, आईआर जो है थर्ड पेपर जो पॉलिटी का है उसमें इंटरनेशनल रिलेशंस जो है उनको सब्जेक्ट को इंक्लूड किया गया है। तो उसमें पॉलिटी और अ, जो आईआर है 63 नंबर का, तो उसमें 20-25 नंबर का जो वेटेज है वो आईआर का रहता है। तो ये तो आपको जब पढ़ेंगे, आप सिलेबस देखेंगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी कि कौन से सब्जेक्ट का कितना वेटेज है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जब आप देखेंगे तब आपको ये चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएगी। अभी इतना एक एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे इस तरह से सोचने की ज़रूरत नहीं है कि इसका कितना वेटेज है और इसका कितना नहीं है। ठीक है। हाँ। आ, आपकी तालियाँ बता रही है कि आपको बैठे हुए 3 घंटे से ज़्यादा हो गए हैं और अब आप लोग इससे मुक्ति पाना चाहते हैं। चलो ठीक है, आप सभी को अपने उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएँ और बेहतर से बेहतर आप अपना परिणाम देवें, मेहनत करें और शुभ सफलता जो है आपको शीघ्र मिले। विजय भव। Thank you, all the best.